बिस्मिल्ला इर्वाफ्माद इर्वाहीम, असलाम अलेकूं दोस्तों एटेस्टेस्टेस्पोंचर की जानिब से आप सब को अपने चेनल में खुश्मामदीत कहता हूँ दोस्तों ने जो पेपर शुरू किया था पीएस्टी का आज उसका पार्ट टू अफ्लोड करने की कोशिश करते हैं पार्ट वन अल्लेडी हो चुका है यह 24 यारा 2019 का पेपर था जिन दोस्तों ने पार्ट नहीं देखा तो उसका लिंक इस विडियो के डिस्क्रिप्शन में है आप उनको विज़िट करके वाज कर सकते हैं आप दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से चेनल को सब्सक्राइब करें और साथ बिल वाली अकान को भी क्लिक करें वीडियो को देखने के बाद लाइक और शियर लाजमी क्या करें आज का portion Mathematic portion शुरू करते हैं दोस्तो This one This is Mathematic portion Question number 16 कुछ इस तरह से है Question in 3 जबर 10 question है इस तरह की question कभी कभार paper में आते है The average of 11 number is 10.9 यह 10 है दोस्तो This is 10 कोई भी 11 number है उसका average 10.9 है If the average of 6 is 10.5 यह भी 10 है अगर पहले 6 हिंसों का आउस्त 10.5 है और आखिरी 10 हिंसों का आउस्त 11.4 है तो इस में से हमने 6 गौन चर्टा नमबर 6 नमबर पर जो हिंसा है उसको find out करना है तो इस तरह की question को कैसे सोंग करना है मैं आपको इस में सोंग में ले चलता हूँ देखें यह question हम नहीं यहाँ लिख चुका हूँ यहाँ से पॉर्ड यह असानी से पॉर्ड जा गया तो पहले तो हमने यह करना है कि तोटल आउस्त मालूम करने है और टोटल मालूम करने है नमबर का तो देसम अउप नमबर तो सम आफ इलेवन नमबर इलेवन नमबर है आउस्त उसका आफ ज़श अशरीय नाओ और टोटल नमबर है गया है तो इसको आपस में जरब देदो तो 119 अशरिया 19 आएगा और 9 आएगा अब पहले 6 हिंसे हैं उसका जमा sum of first 6 नमबर उसका उसत है 10 अशरिया 5 और इंसे हैं 6 तो इसको आपस में जरब देदो 63 आएगा इसी तरह sum of last 6 नमबर आखिर इंसे जो है उसका जमा टोटल आएगा वो 11 अशरिया 4 है सर भी 6 के चरब देदो 68.4 आएगा अब क्या करना है आपस में इन जो रूं को आपस में जमा करें ये जो 6 इंसे और 6 इनको आपस में जमा करें और पहले वाले total को स्वैसी निकाल दे तो आम है middle number मिल जाएगा middle number और या the sixth number 6th number या उसको middle number भी कह से कहता है middle दूनौ साइट से middle हो रहे तो क्या करना है आपके 63 जमा 68.4 माइनस 119 इसको अगर आप जमा करोगे और फिर माइनस करोगे तो आपको मिलेगे 11.5 तो देक्रिक्ट आप्शन इस ऑप्शन डी है। फिर नमबर 17 देखें दोस्तों आप्टा एवरेज आप फॉर्स टेन यह दस है। इवन नमबर्स इवन नमबर्स वो नमबर्स होते हैं जो के दो पर पूरा पूरा डिवाइट होते हैं। जिस तरह दो पहला इवन नमबर्स दो है पिर चार इस तरह छे आट दस बारा इस तरह दस तक चले जाएं। और इसको आपस में जम करें पिर इसको डिवाइट करें दस पर अगर आप ऐसा करोगी तो आपको मिलेगा आंसर ग्यारा तो आप्शन डी is the correct आप्शन पिजर नमबर 18 को देखें। 18 नमबर कुस्टर कहते हैं कि अमेंस पेंड और इस ये तीन आज़ा तीन सो हैं। ये इसके साथ दो जीरो हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों इसके साथ दो जीरो सें। एक अदमी तीन आज़ा तीन सो रुपे खर्च करते हैं और ये तीन आज़ा तीन सो रुपे जो हैं ये उसकी सेलिरी का 75 पीसद है। तो उसकी मंतली इंकम यानि मंतली सेलि पाइंड आउट करना है। क्वेशन को समझ ला। तीन आज़ा तीन सो खर्च करते हैं ये उसके टोटल का 75 पीसद है। तो टोटल क्या होगा। तो देख इसको यहां आल करते हैं। सपोज उसके मंतली इंकम जो है ना सपोज इस मंतली इंकम वह एक्स है। तो अब एक्स का 75 पीसद 75 परसंट आप एक्स ये बराबर है 3,300 का। अब इसको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने। तो 75 पीसद को हम ऐसे लिख सकते हैं। एक्स को जर्ब देदो। अब इसको रिड्यूस करो तो यह आएगा 3,500 चार। जर्बे एक्स। दोनों साइट को चार से जर्ब देदो। तो त्री एक्स आजाएगा और यह जर्बे चार। तो हमारे पास आएगा 3,200 एक्स की वैल्यू आजाएगी। डिवाड़ी बाइ 4,400 तो देखें करिक्ट आप्शन आएगे देखें इसके साथ भी 3,0 हैं। इसके साथ 2,0 हैं। ठीक है। इसके साथ 3,0 हैं। यह 5,000 हैं। इसके साथ 2,0 हैं। तो करिक्ट आप्शन इसमें। आप्शन भी है। अगे देखें क्विच्ट नमबर 19 को देखें। तु आटो मोबील जार यह 150 से हैं दो गाड़ियां 150 किलोमेटर के पासे पर एक दूसरे से कड़ी हैं वन आटो मोबील इस मुविंग 60 किलोमेटर यह 60 हैं थो उद्थ लो ठोड़ी के एंगाड़ी 60 किलोमेटर के सारेत वार रही रहीせて आरही है और दूसरी गाड़ी नमबर वन है और ये दोसरी गाड़ी है और इनके दरम्यान जो पासिला है ये 150 किलोमेटर है ये कितना है 150 किलोमेटर कमन से स्कॉल करते हैं जरा ठीक है और देखे दोस्तों ये गाड़ी एक गाड़ी 100 km के रतार से रा रही है 60 और दूसरी गाड़ी 40 km तो एक गोंटे में ये दोनों गाड़िया 100 km का पासिला तो एक करेगा एक गंटे में 100 km, एक मिंट profession एक गंटे में YES, एक गंटे में 100 km और 1.5 गंटे में 150 km तो इसका अंसर होगा 1.5 यानि देट गंड़ा तो देखें इसमें आप्शन डी दे करेक्ट आप्शन यह देखें 1.5 हर तो I think आज के लिए इतना कॉपी है वीडियो नंभी हो रही है बाग की निशाला होताना नेक्श वेडियो में अप्लोड करने के कोशेद करूँगा जिन दोस्तों को वीडियो पसंद आई है समझ लिए तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर लाज़ी में करें तेंक्यो फॉर वाचिए